sikar के युवक ने कजाकिस्तान युवती से की शादी, टर्की एयरपोर्ट पर हुई थी दोनों की पहली मुलाकात। sikar देर रात sikar के पिपराली रोड इलाके में एक शादी चर्चा का विषय बन गई। दरअसल शादी में दुल्हन कजाकिस्तान की युवती थी, जबकि दूल्हा sikar शहर के शिव सिंहपुरा इलाके का रहने वाला था। शादी हिंदू रीति रिवाज से संपन्न हुई, जिसमें वीजा न मिलने के कारण दुल्हन तानिया के परिवार का एक भी सदस्य नहीं आ सका। ऐसे में दूल्हे पंकज सैनी के भाई के ससुर ने कन्यादान किया, साथ ही शादी का पूरा खर्चा भी उठाया। टर्की एयरपोर्ट पे हुई थी मुलाकात। sikar के शिव सिंहपुरा इलाके के रहने वाले पंकज आयरलैंड में एक रिटेल कंपनी में मार्केटिंग मैनेजर की नौकरी कर रहे हैं। ऐसे में जनवरी 2019 में वह कंपनी के काम के सिलसिले में टर्की गया हुआ था। इसी दौरान कजाकिस्तान की रहने वाली तानिया भी अपनी डॉक्टर की पढ़ाई पूरी करने के बाद टर्की घूमने आई थी, जहां दोनों ने एक दूसरे को पहली बार देखा। पहली मुलाकात में ही दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। टर्की एयरपोर्ट पर मिलने के बाद तानिया अपने साथ कजाकिस्तान अपने घर लेकर गई, जहां अपने परिजनों से पंकज से मुलाकात करवाई, जिसके बाद तानिया के परिजनों ने शादी के लिए सहमति दे दी। इसके बाद 2019 में तानिया को sikar अपने घर लेकर आया और अपने माता-पिता से बात करवाई, जिसके बाद 2019 में दोनों ने सगाई कर ली। इसके बाद दोनों नौकरी के लिए वापस लौट गए। इसके बाद 2020 में हिंदू रीति रिवाज से शादी करने का फैसला लिया, लेकिन कोविड के चलते तानिया को भारत आने के लिए वीज़ा नहीं मिला। जिसके बाद पिछले साल दिसंबर में तानिया sikar आई, जिसके बाद गुरुवार रात को दोनों ने sikar में हिंदू रीति रिवाज से शादी कर ली। इस शादी में वीज़ा न मिलने के अभाव में तानिया के माता-पिता व परिवार का एक भी सदस्य नहीं आ सका। ऐसे में दूल्हे पंकज के बड़े भाई के ससुर महावीर सैनी ने शादी का पूरा खर्चा उठाते हुए शादी में तानिया का कन्यादान भी किया। तानिया का कन्यादान करने वाले महावीर सैनी के पहले से चार बेटी और दो बेटे हैं।
तानिया को ही वीज़ा मिला है, वो भी हमने तीन बार अप्लाई किया है इसलिए।
मुलाकात
कन्यादान की रस्म किसने की?
कन्यादान की रस्म मेरी भाभी के मम्मी पापा ने की थी। वो काफ़ी अंडरस्टैंडिंग है, वो वहीं थे, उन्होंने एक्सेप्ट भी किया और सारे रीति रिवाज के अनुसार उन्होंने सब कुछ किया।
मुलाकात कहाँ हुई और कैसे हुई है?
पहले हम लोग तो जनवरी 2019 के अंदर मिले थे। हम लोग, मैं टर्की था, तानिया भी, तानिया एक डॉक्टर है, लेकिन वो भी टर्की आई हुई थी, तो वहाँ पे मैं तानिया से मिला था।
नहीं, किस तरह से हुई मुलाकात, कैसे मिली?
देखिए, मुलाकात तो क्या है, मैं किसी जानकार के थ्रू हुई थी। मैं इनकी तरफ से कोई मतलब कोई रेफरेंस था, मैं जानता था उनको, तो इस तरीके से हम लोग जैसे एक साथ ही थे, तो इस तरीके से मैंने जाना इनको। फिर धीरे धीरे हम लोग बात करने लग गए।
तो ऐसे ही धीरे धीरे इन्होंने मेरे को समझा, मैंने इनको समझा, तो हमें लगा कि चलो ठीक है, हम दोनों सूटेबल हैं एक दूसरे के लिए। फिर काफ़ी लंबे टाइम तक हमने बात की, धीरे धीरे घर वालों की तरफ से एक्सेप्टेंस मिला।
आप कहाँ रहते हैं?
मैं आयरलैंड रहता हूँ।
नहीं सीकर।
मैं sikar में यहाँ पे न्यू हाउसिंग बोर्ड के अंदर रहता हूँ।
हाँ बताइए।
आपका नाम?
मेरा नाम पंकज सैनी है।
हाँ बताओ।
हाँ पंकज जी।
मैं पिछले थ्री एंड हाफ ईयर से आयरलैंड के अंदर रहता हूँ। मैं वहीं पे एक रिटेल और ऑनलाइन कंपनी के अंदर काम कर रहा हूँ। मैं अक्सर डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल करता रहता हूँ। कुछ जो ट्रैवल होती है वो बिज़नेस पर्पज़ से होती है, कुछ मेरी लीजर ट्रैवल्स होती है। तो तकरीबन जनवरी 2019 के अंदर मैं टर्की के अंदर था, तब मैं वहाँ पे तानिया से मिला। फिर हमने धीरे धीरे बातें स्टार्ट की। उसके बाद में तकरीबन मई के अंदर हम लोग कज़ाकिस्तान गए थे। मैं इनके पेरेंट्स से मिला। इनके पेरेंट्स बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही अंडरस्टैंडिंग है, तो ठीक है, उनको मैं पसंद आया। उसके बाद में थोड़ी हमने और बातें की। फिर अक्टूबर के अंदर हम लोग यहाँ इंडिया आए, हमारे पेरेंट्स ने भी एक्सेप्ट किया। फिर हम लोगों की इंगेजमेंट हुई। उसके बाद में काफ़ी लंबा टाइम कोविड के चलते हुए हम लोग वीज़ा के लिए अप्लाई नहीं कर पाए। हमने तीन बार कोशिश की, लेकिन गवर्नमेंट कहती रही कि कभी दिल्ली ट्राई करो, कभी एम्बेसी के अंदर अलमाती ट्राई करो। मैं वहाँ से आयरलैंड से कॉल करता था, लेकिन चीज़ें नहीं हो पाई। तो उसके बाद में उन्होंने, मैंने एक बार उनसे अक्टूबर में बात की, उन्होंने बोला कि वीज़ा खुल गए हैं, लेकिन थर्टी डेज़ के वीज़ाज़ हैं। तो नवंबर के अंदर तानिया को वीज़ा मिला। उसके बाद में उन्होंने सिक्स मंथ्स का ड्यूरेशन दिया था, लेकिन उसके अंदर थर्टी डेज़ का लिमिटेड टाइम होता है। तो फरवरी में हमने डिसाइड किया, क्योंकि मैं बिज़ी था, दिसंबर तकरीबन अक्टूबर से लेके जनवरी तक मेरा थोड़ा बिज़ी टाइम होता है। तो फिर मैं एक तारीख को तानिया यहाँ आ गई थी, मैं तानिया को लेने गया और फिर पेरेंट्स ने देखा कि चलो हम दोनों यहीं हैं, तो हमारी वेडिंग का लिए उन्होंने मतलब डिसाइड कर दिया टेंथ।
नहीं इनको भाषा की कोई प्रॉब्लम नहीं है क्या? जैसे यहाँ हिंदी भाषा है मारवाड़ी।
भाषा देखिए ऐसी है, इनको कल्चर की नॉलेज है, लेकिन क्या होता है, आप दूसरी कंट्री के अंदर जाते हो तो आपको लैंग्वेज के थोड़े इश्यूज आते हैं। आप ओवरकम कर लेते हो, लेकिन आपको टाइम लगता है। तो सीख रही हैं, थोड़ी आती है, थोड़ी कोशिश कर रही हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन सीख जाएगी।
इनके पेरेंट्स वगैरह कोई आया क्या शादी में?
इनके पेरेंट्स आना चाहते थे दोनों ही, लेकिन क्या है, कोविड है, वो थोड़े एज्ड हैं, तो हम लोग उनको प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहते थे, क्योंकि क्या है, ओमिक्रॉन अभी कुछ ज़्यादा ही स्प्रेड हो रहा है, हालांकि अभी थोड़ी सिचुएशन ठीक है, तो उस चक्कर में हमने ये डिसाइड किया कि नहीं, उनको अभी वहीं रहना चाहिए। दूसरी वीज़ा की भी प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट वीज़ा नहीं दे रही है, सिर्फ तानिया को ही वीज़ा मिला है, वो भी हमने तीन बार अप्लाई किया है इसलिए।
हाँ बाबू जी बताओ। तो बच्चा की शादी करी हूँ दुल्हन कहाँ की है क्या है?
मैं बोलूँ बच्चे की शादी की है मैंने और दुल्हन कजाकिस्तान की है और अच्छी पढ़ी लिखी है, doctor general general physician doctor है और बच्चा आयरलैंड में रहता है, वहाँ मार्केटिंग मैनेजर है।
हाँ।
इन दोनों की का टर्की के एयरपोर्ट पर इनका क्या हर गांव देशों में जाना आना होता है मार्केटिंग मैनेजर के हिसाब से, तो टर्की में इनकी मुलाकात हुई एयरपोर्ट पर, बस वहीं उनके दोनों के सेट हो गया। और उसके बाद में लड़की ने मेरे बच्चे को वहाँ कजाकिस्तान में अपने माता पिता के पास लेके गए, इनके माता पिता ने इन इसका रिश्ता स्वीकार कर लिया। फिर ये लड़का इस लड़की को लेके मेरे घर आया लगभग ढाई वर्ष पहले। तो हम लोगों ने देखा, पहले तो मेरे को थोड़ा अटपटा सा लगा, लेकिन उसके बावजूद बाद में क्या है कि पंकज ने मेरे को बताया कि भाई ऐस इस प्रकार से लड़की है, अच्छी लड़की है। फिर मेरे घर वालों ने भी स्वीकार कर लिया, मैंने भी स्वीकार कर लिया। फिर हमने शादी की पिछली साल ही कोशिश की थी, लेकिन कोरोना के कारण से इनको वीज़ा नहीं मिल पाया और वीज़ा नहीं मिल पाने की वजह से इनकी शादी टलती चली गई। अभी इनको सिर्फ तीस दिन का वीज़ा मिला है और अब हमने इनकी शादी कर दी है और खूब धूमधाम से की है।
आपका नाम?
मेरा नाम महावीर प्रसाद सैनी, सरपंच शिवसिंहपुरा।